जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat. झारखंड सरकार ने अजय कुमार सिंह को नया पुलिस महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस बना दिया है। तीन दिनों से चले आ रहे उहापोह और असमंजस का अंत हो गया है। बता दें कि 11 फरवरी को पूर्व डीजीपी नीरज सिन्हा सेवानिवृत्त हो गए थे, पदमुक्त हो गए थे और उसके बाद से झारखंड सरकार कोई नया डीजीपी नहीं नियुक्त कर पा रही थी। इसको लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म था। सरयू राय और बाबूलाल मरांडी जैसे नेता इसको लेकर ट्वीट कर रहे थे, सरकार की मंशा पर संदेह कर रहे थे और यह भी कहा जा रहा था कि जब सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में यह कहा था कि वह 12 फरवरी तक नए डीजीपी की नियुक्ति कर देगी, तो आखिर ऐसी कौन सी बात है, ऐसी कौन सी वजह है जिसके कारण उस 12 फरवरी के बाद भी सरकार कोई नया डीजीपी नहीं नियुक्त कर पा रही है, जबकि यूपीएससी से तीन नामों का पैनल पहले से राज्य सरकार को भेजा जा चुका है। बात करेंगे इस पर, लेकिन पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोज को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं। तो अजय कुमार सिंह 1989 बैच के भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी हैं। फिलहाल वे पुलिस हाउसिंग कॉरपोरेशन के प्रबंध निदेशक हैं और झारखंड सरकार के भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो यानी एंटी करप्शन ब्यूरो के प्रभारी डीजी भी हैं। झारखंड सरकार ने इसके पहले सुप्रीम कोर्ट को बताया था कि वह 12 फरवरी तक राज्य में नए डीजीपी की नियुक्ति कर लेगी। सुप्रीम कोर्ट में मामला इसलिए गया था क्योंकि एक मामला दायर किया गया था और कहा गया था कि नीरज सिन्हा 31 जनवरी को रिटायर कर गए हैं, उसके बावजूद अभी तक वो अपने पद पर बने हुए हैं। इस बात को लेकर सुनवाई हो रही थी और उसके बाद कहा गया था सरकार की तरफ से कि 12 फरवरी तक वो कोई नया डीजीपी ढूंढ लेगी, नियुक्त कर देगी और यूपीएससी ने तीन नामों का पैनल भी सरकार को भेज दिया था, लेकिन उसके बाद भी तीन दिनों का विलंब हुआ सरकार को। हालांकि आप अभी अभी तुरंत थोड़ी देर पहले ये सूचना जारी हुई कि अजय कुमार सिंह को नया डीजीपी बना दिया गया है। तो इसके पहले पद खाली होने को लेकर सरयू राय ने ट्वीट किया था, निर्दलीय विधायक हैं, राज्य के पूर्व मंत्री हैं, और उन्होंने ट्वीट किया था कि सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बावजूद यूपीएससी पैनल से डीजीपी की स्थायी नियुक्ति में विलंब राज्य व्यवस्था के लिए चिंता का कारण है। पुलिस बल के शीर्ष पद के प्रति सरकार का यह रवैया समझ से परे है। उन्होंने कहा था कि सुसंगत कानून व्यवस्था पर इससे प्रति, प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा और उन्होंने मुख्यमंत्री से कहा था कि संशय की स्थिति को दूर करिए जल्द से जल्द।
इसके पहले कल यानी 13 फरवरी को भाजपा विधायक दल के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने भी एक ट्वीट किया था और कहा था कि पूर्णकालिक डीजीपी नियुक्त करने के बजाय सीएम hemant soren अपनी बुद्धि का दुरुपयोग सुप्रीम कोर्ट को धोखा देने और उसकी अवमानना करने में लगा रहे हैं। आज 13 फरवरी है और झारखंड पुलिस डीजीपी विहीन है, ऐसा उन्होंने कल लिखा था। और ये भी लिखा था कि भाजपा hemant soren की इस दुर्भिसंधि को बेनकाब करेगी, थोड़ा इंतजार कीजिए। तो ये तो थी नेताओं की बात जो 11 फरवरी को नीरज सिन्हा के सेवानिवृत्त होने के बाद से ये चल रहा था। अब सवाल ये है, लोग पूछ रहे हैं कि जो सरकार यूपीएससी से 3 नाम मिल जाने के बावजूद और खुद ये सुप्रीम कोर्ट में यह कहने के बावजूद कि 12 फरवरी तक नए डीजीपी की नियुक्ति कर दी जाएगी, 3 दिन तक एक डीजीपी नहीं चुन पाती है, तो क्या ऐसी सरकार कोई niyojan niti बना पाएगी, कोई स्थानीय नीति बना पाएगी? और यही कारण है कि hemant soren के टेलीफोनिक सर्वे पर छात्रों को यकीन नहीं है, क्योंकि hemant soren की छवि अब एक ऐसे नेता की बनती जा रही है जो फैसले नहीं ले पाता, फैसलों को लटका कर रखता है, वह स्थानीय नीति नहीं बना पाते। विधानसभा में यह बोलने के बावजूद कि 1932 के खतियान के आधार पर कोई स्थानीय नीति नहीं बन सकती, उन्होंने इसके बावजूद ऐसा बिल बनवाया और विधानसभा में भेजा, जबकि उनको पता था कि यह खारिज हो जाएगा। विधानसभा से यह बिल पास करके जैसे ही राजभवन गया, राजभवन ने इसको असंवैधानिक बताते हुए लौटा दिया। अब वे फोन पर छात्रों से niyojan niti के लिए सर्वे करा रहे हैं, जबकि उन्होंने पहले ऐसी बेढब niyojan niti बनाई थी जो कोर्ट जाते ही खारिज हो गई थी। उन्होंने पहले रघुवर दास सरकार की नीति को रद्द किया, जो कि कमोबेश थोड़ी ठीक थी, क्योंकि उसमें 1985 को कट ऑफ बनाया गया था और पूरे के पूरे 13 शेड्यूल जिलों में 100% यानी 100% आरक्षण दिया गया था, लेकिन hemant soren सरकार ने उसको रद्द कर दिया और ऐसी बेढब नीति बनाई जो सुप्रीम कोर्ट, जो हाई कोर्ट में जाते ही रद्द हो गई। तो अब वे फोन पर छात्रों से सर्वे करवा रहे हैं। नियोजन जैसे गंभीर मुद्दे पर जहां छात्रों के भविष्य का सवाल है, वे केबीसी यानी कौन बनेगा करोड़पति खेल रहे हैं उनके साथ, और ऑप्शन भी 4 के बदले 2 ही दे रहे हैं, हाँ या ना। तो मैं आपको कुछ वीडियो दिखाता हूं और ये सब hemant soren के सीएम बनने के पहले की वीडियो है।
हम नौजवानों से पूछना चाहते हैं, आपको रघुवर दास चाहिए कि रोजगार चाहिए? हम इसी तरीके से आने वाला समय में खोज खोज कर हमने कहा है, जितने भी राज्य में उनको हम लोग सीधे नौकरी देने का काम करेंगे। हर एक क्षेत्र में रोजगार सृजन करने का संकल्प लेकर के ये 2021 को हम लोग पार करेंगे।
अभी हम कानून बनाने जा रहे हैं, यहाँ पर कोई भी कारखाना लगेगा, सरकारी हो प्राइवेट हो, थर्ड ग्रेड फोर्थ ग्रेड में 75% लोग वहां का स्थानीय लोग होगा, झारखंडी लोग ही उसमें नौकरी करेगा, दूसरा कोई नहीं।
hemant soren के इन वादों को देखिए और आज की तारीख देखिए। सिवाय 1932 के मुद्दे पर कंफ्यूजन फैलाने के, राजनीति करने के, hemant soren एक भी वादा पूरा नहीं कर पाए हैं। एनएचआरएम के अनुबंध आधारित स्वास्थ्यकर्मी भी आज उन्हें उनके वायदे की याद दिला रहे हैं और छात्र 5 लाख नौकरियों का वीडियो जारी कर रहे हैं, वो अलग है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ छात्र या कर्मचारी ही दुखी हैं, hemant soren की पार्टी के विधायक दुखी हैं, उनके सहयोगी दल कांग्रेस और राजद के एमएलए और वरिष्ठ नेता दुखी हैं। इन लोगों को उम्मीद थी कि सरकार उन्हें किसी न किसी बोर्ड निगम में एडजस्ट कर देगी, मंत्री का दर्जा मिल जाएगा, लेकिन वह भी नहीं हुआ। अब सरकार में मुख्यमंत्री समेत 11 मंत्रियों की हनक और उनका भौकाल देखकर बाकी विधायकों के कलेजे पर सांप लोटना लाजमी है और ये लोट भी रहा है। और सिर्फ बोर्ड निगम में पद पाने के इच्छुक लोग ही दुखी नहीं हैं, जनता भी दुखी है, क्योंकि संवैधानिक संस्थाएं मर चुकी हैं। इस संस्थान ने संस्थाओं को मार डाला है। न सरकारी कर्मचारियों के भ्रष्टाचार की शिकायत हो सकती है, न विभागों की गड़बड़ियों की सूचना मांगी जा सकती है। महिलाओं के साथ इतना अन्याय, इतना अत्याचार और इतना अपराध शायद ही किसी और सरकार के कार्यकाल में हुआ हो, लेकिन महिला आयोग खाली पड़ा है। आइए देखते हैं कौन सी प्रमुख संस्थाएं आज मरी पड़ी हैं और पीड़ित शोषित जनता के पास बचाव का कोई रास्ता नहीं है। लोक सेवकों के भ्रष्टाचार और निरंकुशता पर काबू पाने के लिए झारखंड में लोकायुक्त का प्रावधान है। लोकायुक्त का पद 20 महीने से खाली है। सरकारी योजनाओं की सच्चाई जानने के लिए सबसे कारगर सूचना आयोग करीब 3 साल से खाली पड़ा है। इसमें मुख्य सूचना आयुक्त और 11 सदस्यों के पद है, यानी कुल 12 सदस्यीय आयोग बिल्कुल खाली है पिछले 3 साल से। हजारों अपीलें सूचना की पेंडिंग है। 3 साल से महिला आयोग के सभी पद खाली हैं। राज्य में महिलाओं के साथ अत्याचार बढ़ रहा है, लेकिन वहां कोई सुनने वाला उनकी नहीं है। बेबस और मायूस महिलाओं की कोई सुनवाई नहीं है। hemant soren आदिवासियों के सच्चे हितैषी होने का दावा करते हैं, लेकिन एसटीएससी कमीशन का भी वही हाल है, वहां कोई रोने वाला तक नहीं है। मानवाधिकार आयोग, समाज कल्याण आयोग, लॉ कमीशन, झारखंड आवास बोर्ड, झारखंड राज्य खादी बोर्ड, रेरा, राज्य निशक्तता आयुक्त और राज्य के 22 जिलों में उपभोक्ता फोरम जैसी दर्जनों ऐसी संस्थाएं हैं जो निष्क्रिय पड़ी हैं, जिन्हें hemant soren सरकार ने डिफंक्ट करके रखा है।
तो जब हेमंत सोरेन के खिलाफ ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में और साहिबगंज में एक हजार करोड़ के अवैध खनन के मामले में निर्वाचन आयोग और ईडी की जांच शुरू हुई तो मुख्यमंत्री ने कुछ लोक लुभावन फैसले लेकर जनता का समर्थन और सहानुभूति लेने की कोशिश की। लेकिन जैसे ही ये मामले ठंडे पड़े, लगता है हेमंत सोरेन सरकार भी निर्णय क्षमता को लेकर लकवाग्रस्त हो चुकी है। सिर्फ भाजपा और बाहरी लोगों को निशाना बनाने और उनको दुश्मन बताने से हेमंत सोरेन और उनके गठबंधन का काम नहीं चलेगा। हेमंत सोरेन को साबित भी करना होगा कि वे झारखंड की आदिवासी और मूलवासी जनता के सच्चे हितैषी हैं और फिलहाल सिवाय बातों के वे कुछ ठोस करते दिखाई नहीं दे रहे हैं। अगले साल चुनाव है, अब देखना है कि इन बचे हुए कुछ महीनों में हेमंत सोरेन सिर्फ बातें ही बनाते हैं या कुछ ठोस करके दिखाते भी हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। बने रहिए मेरे यानी आनंद कुमार के साथ और देखते रहिए Jan-Man Ki Baat। धन्यवाद, नमस्कार।